Hello friends, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो उस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नजर आ रही है, जो यहाँ पर क्लियरली इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की पर्सनैलिटी को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी अच्छी लेंथ में है और इनकी बृहस्पति फिंगर यानी कि गुरु फिंगर काफी स्ट्रांग है, बिल्कुल स्ट्रेट एंड अच्छी लेंथ में। यहाँ पर अगर हम इस मध्यमा उंगली के साथ कंपेयर करें तो आप देख सकते हैं लंबाई में यह फिंगर काफी अच्छी है और मध्य मध्यमा उंगली के लगभग करीब टॉप के करीब पहुंचती हुई नजर आ रही है, जिस वजह से ऐसे नेटिव के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती हैं जिनकी इंडेक्स फिंगर बहुत ज्यादा लंबाई में हो। ऐसे नेटिव नॉलेजेबल होते हैं, दूसरों को रास्ता दिखाने वाले, दूसरों को लीड करने वाले होते हैं और थोड़ी सी इगोइस्टिक टाइप की पर्सनैलिटी भी रह सकती है। लेकिन यहाँ पर इनके जो बाकी के चिन्ह हथेली में वो भी बहुत पॉजिटिव हैं। जिस तरह से इनका बृहस्पति माउंट और अंगूठे के ऊपर यव का चिन्ह बन रहा है, ये बहुत ही पॉजिटिव नजर आ रहा है। तो एक बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी, नॉलेजेबल टाइप की नेचर यहाँ पर नजर आ रही है इनकी इनकी इंडेक्स फिंगर से। और अगर हम देखें यहाँ पर यह जो शनि फिंगर है, शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, शनि माउंट हल्का सा दबता हुआ हार्डवर्किंग टाइप की नेचर रहेगी। ऐसे नेटिव मेहनती होते हैं और डिसिप्लिन को फॉलो करने वाले होते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की, थोड़ा सा झुकाव अगर हम देखें यहाँ पर आपको नजर आएगा, हल्का झुकाव सूर्य फिंगर का, और यहाँ से टॉप से भी यह फिंगर हल्की सी आपको इस तरफ कुछ झुकती नजर आएगी, थोड़ी वैराग्य की भावना देती है इस तरह से फिंगर अगर झुक रही हो। और ओवरऑल यह फिंगर लेंथ में मीडियम है, अच्छी सूर्य रेखा मौजूद है जिस वजह से सोशल सर्कल अच्छा रहेगा और यहाँ पर अच्छी क्रिएटिविटी और आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी इनके भीतर रहने वाली हैं। मरकरी की बात की जाए तो आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है, सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुंच रही है। यहां से आप देख सकते हैं सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के बिल्कुल करीब पहुंचती हुई यह मरकरी फिंगर इंडिकेट करती है काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को और साथ ही साथ काफी अच्छी कैलकुलेशंस एंड बिजनेस एक्यूमेन को। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चीज आपको नजर आएगी कि इन दोनों फिंगर्स के बीच में हल्का गैप है और कुछ ऐसा ही गैप यहाँ पर भी नजर आ रहा है। इस तरह के गैप्स अगर फिंगर्स के बीच में हो तो ऐसे नेटिव काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट नेचर के होते हैं, अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव भी इसको हम कह सकते हैं। और इस तरह की फिंगर्स में गैप्स का होना कुछ हद तक पॉजिटिव भी माना जाता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति की डिसीजन मेकिंग पावर काफी अच्छी होती है। तो कुछ इस तरह की नेचर इनकी फिंगर्स दर्शा रही हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को। तो अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी माउंट लो सेट नहीं हो रहा। यहाँ पर इवन इनका मरकरी माउंट भी काफी हाई सेट है। मरकरी माउंट, सूर्य माउंट, यह शनि माउंट है और यह जो माउंट है जिसको बृहस्पति माउंट कहते हैं, सभी माउंट्स को प्रॉपर स्पेस मिल पा रही है। सबसे अच्छी बात है कि इनका जो मरकरी माउंट है वो लो सेट नहीं, क्योंकि अगर मरकरी माउंट लो सेट हो जाए तो नेटिव शाई नेचर का बन जाता है। तो यहाँ पर एक्सट्रोवर्ट टाइप की नेचर रहेगी। आप देख सकते हैं इस माउंट के ऊपर आपको कुछ बारीक खड़ी रेखाएं, इस तरह की रेखाएं नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का इस माउंट के ऊपर होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे नेटिव जिनकी हथेली पर बुध माउंट के ऊपर ऐसी रेखाएं हों, काफी ज्यादा सोशल वर्कर टाइप के होते हैं, दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं। हीलिंग लाइंस इनको कहा जाता है, या फिर दूसरे शब्दों में इनको मेडिकल स्टिग्माटा भी कहा जाता है। ऐसे नेटिव किसी न किसी तरह से दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह से किसी न किसी तरह से दूसरों की मदद करते हैं और लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस भी रहती है इस तरह की फील्ड्स में। अगर ये किसी हीलिंग टाइप के फील्ड में चले जाएं तो इन्हें इसका काफी लाभ भी मिलता है। और इसके साथ साथ कम्युनिकेशन स्किल्स को एनहांस करती हैं ये रेखाएं, नेटिव के बिजनेस करने की कैपेबिलिटी को स्ट्रॉन्ग करती हैं। तो यहाँ पर इन रेखाओं का होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। आगे बात करते हैं इनके शनि, इनके सूर्य माउंट की। सूर्य माउंट का जो एरिया आप देख सकते हैं हल्का सा अंदर की तरफ दब रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा यश जो है कम हो जाता है, लेकिन पहचान अच्छी रहेगी इनकी, क्योंकि सूर्य रेखा बहुत स्ट्रांग है। बेशक यह माइंड दब, माउंट दब रहा है, लेकिन सूर्य रेखा यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको नजर आएगा कि एक रेखा इस तरह से चलती हुई और एक रेखा यहाँ से आकर इसमें जुड़ती हुई कुछ इस तरह से एक बाई फोर्क बनाकर ऊपर की तरफ बढ़ रही है। इस तरह का फोर्क जब भी किसी रेखा के शुरू में बनता है तो ये इनिशियल स्ट्रगल को इंडिकेट करता है। तो ऐसे नेटिव की लाइफ में भी शुरू में काफी स्ट्रगल रहती है, लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती है यह रेखा स्ट्रेंथ गेन करती नजर आ रही है। तो जैसे जैसे एज बढ़ती है ऐसे व्यक्ति की लाइफ में उतना नेम एंड फेम भी बढ़ता जाता है। तो लेटर एज में चलकर काफी अच्छा फायदा इनको इस रेखा का मिलने वाला है, क्योंकि यह जो लाइन है हार्ट लाइन है, इस लाइन के ऊपर अगर कोई रेखा इस तरह से स्ट्रॉन्ग रेखा के रूप में मौजूद हो तो नेटिव को ओल्ड एज में चलकर काफी अच्छा नेम एंड फेम जरूर मिलता है।
आगे आप देख सकते हैं इनके शनि माउंट को। शनि माउंट का अगर हम एरिया देखें तो यहाँ पर बहुत ज्यादा दबा हुआ नहीं है, ना ही इसको बहुत ज्यादा उठा हुआ माउंट कहेंगे। लेकिन एक चीज देखने वाली है कि इनके हाथ में जो शनि रेखा है सिंगल रेखा के रूप में इनकी माइंड लाइन से ऊपर की तरफ चल रही है। यहाँ से यह रेखा स्ट्रांग होकर, इससे पहले अगर हम शनि रेखा की बात करें तो यह डबल है, इस तरह से बाई फोर को रही है। मैंने आपको जैसे ऑलरेडी बताया कि जब भी कोई रेखा दो भागों में विभाजित हो जाती है तो उसकी जो एनर्जी है वो भी डाइवर्ट हो जाती है। तो यहाँ पर यह रेखा प्रॉपरली एनर्जाइज होती नजर आ रही है 36 की एज में। तो लाइफ में जो सही प्रोग्रेस है इनकी लाइफ में वो 36 के बाद इनको देखने को मिलेगी, बहुत अच्छी प्रोग्रेस, जिसके बाद इन्हें पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो उससे पहले थोड़ी स्ट्रगल रह सकती है। एक समय पर दो काम करने की इनकी कैपेसिटी रहेगी, क्योंकि यहाँ पर यह रेखा भी डबल हो रही है। आप देख सकते हैं इनके हाथ में जो भाग्य रेखा किस तरह से चल रही है। यहाँ से यह रेखा शुरू हो रही है और आगे चलकर कुछ इस तरह से यह दो भागों में बढ़ती हुई नजर आ रही है। यहाँ से ये दो भागों में बढ़ रही है, तो यहाँ पर थोड़ा सा डिलेमा आ जाता है। करियर के चुनाव को लेकर भी नेटिव को थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। एक समय पर दो काम इकट्ठे करने की मल्टीटास्किंग टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की बन जाती है। लेकिन अच्छी चीज ये है कि आगे चलकर यह रेखा काफी अच्छी स्ट्रेंथ गेन करती हुई नजर आ रही है। तो पहले कुछ अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ेगा, लेकिन आगे चलकर काफी अच्छी प्रोग्रेस को भी यह एंजॉय करेंगे। अब आप देख सकते हैं आगे इनकी लाइन, इनकी जो बृहस्पति माउंट के ऊपर जाने वाली एक लंबी रेखा है जो यहाँ पर काफी पॉजिटिव रिजल्ट देती है। आपको दिखाना चाहूंगा, मैं इस रेखा की बात कर रहा हूँ। इस तरह की रेखा अगर हाथ में हो और उसके साथ साथ आपको यहाँ पर एक हल्का क्रॉस भी बनता नजर आएगा। इस तरह का क्रॉस इस माउंट के ऊपर हो जो नेटिव को स्पिरिचुअल माइंडेड बनाता है, और इस तरह की रेखा जो आप देख सकते हैं लाइफ लाइन से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ रही है, इसको Progress Line कहा जाता है। ऐसी रेखा अगर हो तो नेटिव की लाइफ में बहुत अच्छी प्रोग्रेस होती है, तरक्की होती है। और एक चीज और बहुत अच्छी इनके हाथ में नजर आई है, वो है इनके अंगूठे के ऊपर बनने वाला इस तरह का चिन्ह। जैसे हमने शुरू में देखा इनकी जो लाइन ऑफ, जो इनकी जो फिंगर है खासतौर पर जो बृहस्पति फिंगर है बहुत अच्छी लेंथ में है। उसके साथ साथ पॉजिटिव चिन्ह नजर आ रहे हैं, बृहस्पति माउंट प्रोमिनेंट है, बुद्धाजाई का चिन्ह यहाँ पर बन रहा है। यह अंगूठे के ऊपर जो चिन्ह है इसको बुद्धाजाई का चिन्ह कहा जाता है। यह चिन्ह नेटिव को सिक्स सेंस देता है और इस तरह का क्रॉस बन रहा हो तो ऐसे नेटिव की लाइफ में नॉलेज बहुत होती है। ऐसा व्यक्ति ज्ञानवान होता है, दूसरों की हेल्प करने वाला और लाइफ में समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा पाने वाला होता है। तो ये ऐसे कुछ चिन्ह इनके हाथ में बन रहे हैं जो इन्हें खास व्यक्तित्व दे रहे हैं और साथ ही साथ काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज इनके भीतर रहेंगी। और बुद्धाजाई की वजह से नेटिव को पूर्वाभास होता है, आने वाली घटनाओं का आभास पहले से ही हो जाता है। इस तरह की चीजें भी नेटिव की लाइफ में रह सकती हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को, हार्ट की लाइन यहाँ पर आकर थोड़ी सी वीक हो रही है क्योंकि यहाँ पर एक आइलैंड जैसी फॉर्मेशन बन रही है और यह रेखा आगे कुछ इस तरह से बढ़ती हुई और एक वी सिंबल की तरह की फॉर्मेशन यहाँ पर बनाती हुई। इस तरह का चिन्ह अगर दो भागों में विभाजित होती हुई हार्ट लाइन हो तो इसको विष्णु चिन्ह कहा जाता है। जिनकी भी थैली पर यह चिन्ह बनता है ऐसे नेटिव लाइफ में खूब तरक्की करते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर धन कमाने की कोशिश करे तो तरक्की रुक जाती है और प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर जो यह चिन्ह बन रहा है, इस तरह का चिन्ह हार्ट की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। तो आगे चलकर लगभग 65 के आसपास की एज में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हार्ट से रिलेटेड आने की संभावनाएं और ओवरऑल कोई हार्ट की लाइन में कोई मेजर इशू नजर नहीं आ रहा। माइंड लाइन की बात करें तो माइंड लाइन यहाँ पर थोड़ा डाइवर्ट हो रही है, पहले कुछ इस तरह से नीचे की तरफ चल रही है, उसके बाद यहाँ पर अगेन एक आइलैंड की फॉर्मेशन क्रिएट करती हुई और आगे बढ़ती हुई, जो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कतें दे रही है यंग एज में, लगभग यहाँ पर थर्टीज के आसपास की एज में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। यहाँ पर पूरी तरह से डाइवर्शन हो रही है इस लाइन में, जो यहाँ पर इन्हें इनके जो पर्सनैलिटी उसको काफी हद तक चेंज करने की क्षमता रखता है। लाइफ में कुछ ऐसी चेंजेस आने की संभावना है तीस के आसपास की एज में, जिसके बाद ये काफी एक्सट्रोवर्ट होंगे और यह जो रेखा ऊपर की तरफ चली है प्रैक्टिकल बनाएगी, इन्हें काफी प्रैक्टिकलिटी आने की संभावना है। तो थोड़ा मानसिक तनाव पहले की एज में रह सकता है, इवन ट्वेंटीज की एज में भी थोड़ा सा मानसिक तनाव, क्योंकि यह जो रेखा है यह नीचे की तरफ झुक रही है, जिसकी वजह से ओवर इमेजिनेशन होने की संभावनाएं रहती हैं। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफी अच्छी है, लाइफ की लाइन भी कुछ इसी तरह के चेंजेस को इंडिकेट कर रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यह लाइफ की लाइन है और उसके साथ साथ यह रेखा बाहर की तरफ निकल रही है, लगभग वही थर्टीज के आसपास की एज में ही थोड़ा सा चेंजेस इस रेखा में नजर आ रही हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो 75 के आसपास की एज यहाँ पर इनकी लाइफ लाइन से नजर आ रही है और इनका जो वीनस माउंट है यहाँ पर एवरेज है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग वीनस इसको नहीं कहूंगा, कुछ खड़ी रेखाएं इसके ऊपर हैं जिनकी वजह से थोड़ी वरीज रह सकती हैं फैमिली लाइफ को लेकर, लेकिन कोई मेजर इशू भी नहीं है यहाँ पर। इवन इनका चंद्र माउंट भी स्टेबल है, चंद्र माउंट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर, आप देख सकते हैं कोई भी ऐसी रेखाएं नहीं है। लेकिन यहाँ पर आपको यह जो एक शिफ्ट नजर आ रहा है इनकी माइंड लाइन का, यह शिफ्ट थोड़ी सी परेशानी थर्टीज की एज में दे सकता है। और एक फिश का सिंबल इनके केतु माउंट पर इस एरिया में आपको नजर आएगा, बहुत ही बारीक रेखाओं से बनता हुआ। इस तरह का फिश का सिंबल यहाँ पर बने तो इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावना है, सडन वेल्थ गेन्स लाइफ में होते हैं और फॉरेन ट्रैवल के चांसेस भी ऐसे नेटिव को मिलने के संभावनाएं रहती है। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।